बिग बॉस सीजन 16 में निटिजन्स का फूटा करन जोहर पर गुसा सब ने कहा करन जोहर is biased आए जानते हैं कि निटिजन्स को क्यों नहीं पसंद आए करन जोहर क्यों पेपल अब भी डिमांड कर रहे हैं सल्मान खान की आए जानते हैं फुल खबर बिग बॉस सीजन 16 में पैसे देखा जाए तो वीकेंड के वार की जान हमेशा से सल्मान खान रहे हैं और एक बार फिर करन जोहर ने जब होस्ट किया तो ये फिर से प्रूव हो गया और नेटिजन्स ने करन जोहर को biased कहा और स्टिल सल्मान खान इस इन डिमांड बेसिकली हुआ यू है वीकेंड के वार पर की अर्चना और गोरी नगोरी के बीच जो जबर्दस पंगे और फाइट हुए थे जिसमें गोरी नगोरी ने अर्चना की कैप्टन सी में बिलकुल भी काम नहीं किया और अर्चना को प्रोवोक किया था इसे लेकर करन जोहर ने गोरी नगोरी को जिम्मेदार ठहराया गलत ठहराया और उन्हें काफी सारी फटकार भी लगाए लेकिन अर्चना का पूरी तरीके से साथ दिया अब ऐसे में लोगों का मानना है निटिसंस का मानना है कि करन जोहर इस बात को लेकर करन जोहर को बायस कह दिया है निटिसंस का मानना है कि करन जोहर ने तोटली अर्चना का साइड लेते हुए गोरी नगोरी को बहुती जबरदस तरीके से बैश किया है जो कि निटिसंस को नहीं पसंद आया तो ऐसे में अभी भी लगाता निटिसंस का मानना है So Salman Khan is so in demand क्योंकि Salman Khan is not at all biased वो बिल्कुल fair enough चीजे रखते हैं balance करके चीजों को या decide करते हैं या decision लेते हैं तो यहां पर netizens का मानना है that Karan Johar is biased So netizens wants Salman Khan back क्या कहना चाहेंगे इस कबर पर क्या आपको भी ऐसा ही रखता है that Karan Johar is biased and so you need Salman Khan अपने reactions जरूर बताएं हमारी comment section में till then stay tuned to our channel for more interesting updates